तो चमशेटपूर से श्रद्धा हमारे साथ जुड़ी है स्वागत है आपका हालो हालो जी नमस्कार मुझे जाना था मुझे पूरी स्पाइल में प्राब्लम होती है बस डले की चारोत रभी तरभी श्वेलिंग आगई यह दोनों तरह बले की बाएं और दानी दानी तरभी स्वेलिंग है तो हमें क्या दवाई लेनी चाहिए बेटा कैसी कितनी उमर है आपकी मेरी चालिस है और यह मुझे साथ सर पहले सी हुआ है ठीक है अच्छो दिखिए आपके गले के लिए एकिलाज है कि आपको पांच बार दिन में गरम पानी पीना है और उसमें गरम पानी करेंगे न तो उसमें आदा चमच सौट और आदा चमच अदा चमच धनिया और एक चुटकी इसमें मिलाना है खाने वाला नमग दो गिलास पानी में उबालिये इतना उबालिये कि एक गिलास रह जाए जलते जलते और पर गरम गरम पीज़े जो चुस्कियां लेके तो गल का इलाज हो जागा स्पाइन की प्रॉबलम की दुनिया की एक अच्छी रो मैटेरियल मैं बताता हूं मिलेगी मुश्किल से नकली मत लेना असली लेना गौन सियाह यानि काला गौन काला गौन आप सो ग्राम भी खरीद लेंगे तो उसके खतम होते होते आपका ठीक होना जिसकी खुराग बहुत जरासी है और 10-12 रुपे की एक दिन की इसकी दवा है अगर असली मिल जाए तो 10-12 रुपे एक दिन में खर्च कर सकता है शायद हर आदमी आप भी उसे हासल करने कोश़ कीजिए आदा गिराम सुबा आदा गिराम शाम इसको खाइए और आप देख हालो हालो हां जी सवाल कीजिए मैडम मैंने कल रिफोन करा था जी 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 मैंने अखीन ताफ टेक वो बताया था जी क्या बताया था आपको उन्होंने बोला था आचरफ लक्तन और क्या करते हैं कि मैं जातो उनको घ्रका कौनी को? यह मेरी नशेब को रही है उसके लिए बताया था вниз तो मैं पर पता करestabर क्या है जहां पर मिंटा है प्र इह बहुताओ एग वायद उनके वाह जा कर आए बादकर क्या है आए झा कई लों यह तो तो ऐहां पर नहीं पर भाईक मैंने कए कुछ ना कुछ बोलेगा फिर आप परिशान होंगे यह तो उनका सिर्का आता है और यह आपको हासिल करना है कहीं नी मिले तो हमारे पास भी मिल सकता है थोड़ा वेट करना पड़ेगा हफ़ता दो हफ़ता लगेंगे आप तक पहुंचने में और किसी से बनी बनाई लीजे का लीज़ें यह इसकी बनी बनाई दावा भी आती है और वो है सीरफ हृक ह केर kayak हम veteran के लिए यह धिमांग के मरज के लिए ब्लॉकिज को जाती है यह हर्ट ब्लॉकिज हो जाते है यह kherp हो जाता है उसके ले हो तो यह आप खुद भी बना सकते हैं यह भी ले सकते ह आपको फाइदा मुमक्न है मेरी बात गवर से सनाकर ये आपका व ож tourism करने की आपका व्लक चाहिए होता है झाधारिष से बता रही और हूँ मिलता है कले हुई उलहें लिए टक्यूंत पास्तों मिलता है क्यों ये जैतुंलिये हाँ पैदा नहीं होता तो कुछी लोग इसको ब मुबई से हमारे साथ, स्वागत है गुपाल आपका। अच्रा कोई सवनोग्राफी वगारा करा लिए आपने? सवनोग्राफी में कुछ नहीं आ रहा है ठीक है फिर बहुत अच्छा है तब मैं एक लुश्वागता बताता हूँ और बच्ची के अगर पत्री नहींत ब्हूत आपके पत्त हैं इस बहूत अच्छा सौट या अदरक का जो पाडर होता है उसे सौट कहते है और अलसी सौफ धनिया सौट अलसी और कलोंजी का नमक एक गुआता है एस्टेक कलोंजी का उसको हम आसान जबान में कलोंजी का नमक कहते हैं इन सब को सो सो गिराम लेकर पार्डर बनाएं और तीन तीन गिराम दिन में खाने से पहले पानी के साथ इनको दीजे और एक दिन में पांच बार इने गरम पानी पीना है ये अगर करते हैं तो बहुत जिल्दी बच्ची का ठीक होना मुम्किन है तो चलिए आपकी बच्ची जो है वो बहुत अच्छी हो जाएगी लेकिन जो अभी आपे नुस्के हकीम साहब ने आपको बताए है ये नोट डाउन जरूर कर लीजेगा उमीद करेंगे कि अब आप ये नुस्के अपनाना शुरू कर देंगे क्योंकि आप भी चाहते होंगे हम भी चाहते हैं कि आपकी बच्ची जल से जल स्वस्थ हो जाए तो आपने विश्वास के साथ इस कारक्रम में कॉल किया है तो उसी विश्वास के साथ आपको ये नुस्के भी अपनाने होंगे तब ही देखिएगा आपको लाभी लाभ जरूर मिलेगा दर्श को फिर से ब कंपनी से आप उन्हें मंगवा सकते हैं लेकिन जल्दबाजी में कोई भी चीज आप तक नहीं आप आएगी क्योंकि हम असली ही आप तक पहुंचाते हैं जो आपको घर में ही पीसके बनानी होगी और जो दबाई भी आपको हकीम सहाब यहां पर बताते हैं वह युनानी प बात कर रहे हैं नाम क्या है आपका मैं टावा से बात कर रहे हूं नाम लाली है चलिए ठीक है लाली असली पेशेंट तो आप ही हैं सीधा बीमारी के बारे में बात कर रहे हैं ऐसी पेशेंट होते हैं जो सही ज़रुवत्पंद होते हैं लाली तो आप अगर ठीक होना चाह और एक गौन आता है गौन सिया हम कहते हैं और इसे काला गौन भी कहा जाता है ये असली हासिल करिए असली ही मिलना चाहिए और आदा ग्राम सुबा आदा ग्राम शाम पानी से ये बगए चर्बी के दूस से और आप अगर रई से तो जूस से ये कभी दूद कभी पानी कभी करें आपको बहुत जल्द फाइदा होना मुमकिन है बिलकुल हकीम साब जैसे कि आप बात करते हैं गॉन सिया की गॉन मॉरिंगा की तो इनके पहचान आपसे जरूर में यहां पर जाना चाहूंगी क्योंकि यही है जो व्यक्ति को इतना जादा फाइदा दे रहा है और कुछ लोगों को तो मिल पाना ही मुश्किल हो रहा है अगर आप उससे कहें कि असली दूद की पहचान करो तो भी नहीं होती जे शेहद में भी लोग जो नकल बनाने वाले हैs बहुत बेलकुल मतलब असल जे भी अच्छा बना देते हैं दूद भी बना देते है σबसे पहले तो नहीं सबसेंग पहचान जू दवाइयों की है यह कड़वा होता है, काफी कड़वा होता है, ठीक है, अगर एक चुटकी मुह में रख लो, गौंध है, गम है यह, तो फिर धीरे धीरे मुह कड़वा होना शुरू हो जाता है, इतना कड़वा हो जाता है, धीरे धीरे कि आत्मी को थूकना पड़ता है, फिर भी ठीक नहीं ह करेला भी कुछ नहीं, यह सब तो मैं ऐसी खा जाता हूं, नीम, करेला, जितीव कड़वी चीज़े हैं, यह इतना कड़वा है कि फिर मुझे, अगर मैं जल्दी से कुछ नहीं करूं तो मुझे परिशानी हो जाती है, रंग में ब्राउन होता है, काला कहते हैं, इसे गौंद हलो, जी, जी, नाम बताएं, अबेस, आप से जावाण, जी, सवाल कीजिए, तो, तो, आप में इसकी निलर्जी आतो मेरा, ठीक है, तो डौंद साब जे खरणुपा हैं, ठीक है, जावान साब, मैंने आपको नश्का बताया था, जआ पर चेवता दीता हूं, देखिए, धनिया सौफ धनिया सौफ सौट और गौन मौरिंगा यह सब चीजें 100-100 ग्राम लें और वैसे आधा-धा चमज सुबा-शाम पानी के साथ लें तो आपको फाइदा होना मुम्किन है तो चलिए हम उमीद करेंगे कि अब आपने सारी बाते यहां पर जान ली होंगी अगर कर सकते हैं क्योंकि जब आप लोग अपने आपको समझेंगे अपने शरीर को समझेंगे अपने जीवन को समझेंगे तो एक बहतर उपचार आप सभी कर सकते हैं और ऐसे घरेलून उसके आप लोगों को बताया जा रहे हैं जो बहुत सरल हैं बहुत आसान है आप लोगों को जो हकीम सहाब लगतार आप लोगों को बता रही हैं मन में कोई भी संकोच आप लोगों को नहीं रखना है सिर्फ जुड़ना है हमारे साथ कोशिश हमारी यही रहती है कि सभी कॉलर से यहां पे खुलके बात की जाए उन्हें सही उपचार बताया जाए लेकिन अगर आप लो कार और कब्स वगयरा वगयरा हमें जो है पेट साफ रहना चाहिए और एक हमें नजला जुकाम नहीं होना चाहिए ठीक है नहीं आनी चाहिए अब क्योंकि यह पता चला है लोगों को हाला कि मैं तो शुरू से कहता हूं कि देखिए हमारे अंदर जो एक शक्ती है परवाले और प्रवाले ने दिये सब को तो वो शक्ती ऐसी है जो बीमारियों से लड़ती है हमें पता भी नहीं चलता वो हमारे खुन में है अब गाओं वाले कहते हैं कि खुन में सर्दी है इसके तो यह जो झो खुन की सर्दी है जो लोग जरासी हवा चलने से जरासा छोका लगने सीकने लगते हैं ये बड़े कमजोर लोग कर लाते हैं और इनमें इम्मिनिटी की कमी होती है इम्मिनिटी हर शक्स में जरुट के मताबिक होनी ही चाहिए और मौजूदा वक्त में तो पूरी दुनिया को इसकी जरुट पढ़ गई जबके यूनानी हमेशा से इस शक्ति के बारे में जो हम कुट मुदाफियत कहते हैं यानि रोग पिती रोदक शक्ति जो होती है इसके पारे में यूनानी हमेशा से बात करती है तो हमें चाहिए कि कुछ ऐसी दवाएं जो रोग पिती रोदक शम्ता बढ़ाती है उनको लगातार 5-6 महीने इस्तिमाल करें सभी बनाते हैं हम भी बनाते हैं और गरेल नसके भी बताते हैं जिसको जो चाहिए वो इस वक्त बहु आपको आपको खा रही हूं अच्छा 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 यह बताए तबियत आपकी कुछ बहतर हुए आपको तो अभी तक मुकमल फाइदा हो जाना चाहिए इसलिए मैं सबसे कहता हूँ कि चाहे दवा नखाए वो बगएर दवा के भी ठीक हो सकते लेकिन घर में वेस्टन ट्वाइलिज जरू होना चाहिए जिनके कमर से टांगों में दर्द आता है और हर घर में तकरीबन कोई बुजर्ग होता है जो इसकी उम्र जादा होती है आप और मेरी उम्र तकरीबन यकसा है बरावर है तो आपको ये काम जरूर करना है अगर आपको ठीक होना नहीं तो बार बार दवाएं आपके उस जगा को जोड़ती हैं और आप जब वेस्टन होता फारिक होने के लिए जाते हैं तो उसको तोड़ देते हैं तो मैं जमयदारी नहीं लेता जब तक आप के घर में वेस्टन ट्विलिवट नहीं होता है एक सीटह लगवानि में जो आपके बात्रूम है उसे पर एक सीट लगवानी है बात खतम कितना पैसा लगा हाजार 2000 रुपे लगे जाए इतना पैसे तो आप दवाओं पर खर्च कर देते हैं तो आप यह ज़रूर करें जब यह आप पुरी तरह ठीक हो सकते हैं नेक्स्ट कॉलर है दिनेश भाटिया नॉइडा से हमारे साथ स्वागत है आपका दोक्ताब सलाम अलेकुम जी जी आदाब आदाब भाटिया साथ एक्चली मैं दोक्ताब मेरी जोटर हैं 16 साल की हैं जी और वो पहले चंडी कर रहती थी अब यहां नाडा शेप्ट होगी हैं तो दोक्ताब उसके बाल अचानक ना काफी जड़ने लगते हैं बहुत बच्ची का हार्मोन टेस्स जरूर करा लें और नस्खा भी मैं बता रहा हूं एक नारियल पानी मरोज पिलाएं और बच्ची काफी होना चाहिए उस बच्ची के लिए नाडा में मिलता है और उसके बावजुद भी आप उसको ऐसा लगे कि कम पाइदा है तो आदा गिराम इस नारियल पानी के साथ गौन मौरिंगा इस्तेमाल करें ये काफी पावरफुल होता है और रोज़ाना लें कुछ हफते लेंगी तो उनको फायदा होना मुम्किन है